हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं इकोनॉमिक्स से संबंधित एक प्रैक्टिस सेट। अगर आप भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम डेली एक नया प्रैक्टिस सेट लेकर आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट किसका वार्षिक प्रकाशन है? तो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट आईबीआरडी का वार्षिक प्रकाशन है। मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री की देन है? ऑप्शन महबूब उल हक, अमर्त्य सेन, जॉनसन, इनमें से कोई नहीं। तो मानव विकास सूचकांक महबूब उल हक अर्थशास्त्री की देन है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य है। ऑप्शन है केरल, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। तो राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? ऑप्शन है आयात बंद, निर्यात बंद, नियंत्रित पूंजी या आयात निर्यात बंद। तो बंद अर्थव्यवस्था से आयात निर्यात बंद हो जाएगा, ऑप्शन डी। भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्य दिखाई देती है। ऑप्शन है सेवा क्षेत्र में, कृषि क्षेत्र में, फैक्ट्री क्षेत्र में या ये सभी। तो भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में दिखाई देती है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के किस राज्य में गरीबों का प्रतिशत सबसे अधिक है? ऑप्शन है उड़ीसा, बिहार, झारखंड या फिर छत्तीसगढ़। तो भारत के उड़ीसा राज्य में गरीबों का प्रतिशत सबसे अधिक है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? ऑप्शन है पी चिदम्बरम, अमर्त्य सेन, डॉक्टर मनमोहन सिंह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? ऑप्शन है रोजगार की शर्तों पर, उद्यमों का स्वामित्व, कच्ची सामग्रियों का प्रयोग, इनमें से कोई नहीं। तो किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में उद्यमों का स्वामित्व के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है, इसलिए ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किसका है? ऑप्शन है सेवा क्षेत्र का या फिर व्यापार क्षेत्र का या फिर कृषि क्षेत्र का या उद्योग क्षेत्र का। तो भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान सेवा क्षेत्र का है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। सेवा मतलब यहाँ पर सरकारी नौकरी हो जाएगी। अगला प्रश्न देखते हैं।
देश में राष्ट्रीय न्यादर्श की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है 1955, 1965, 1950, फिर उन्नीस सौ बावन। तो देश में राष्ट्रीय न्यादर्श की स्थापना 1950 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा या फिर पंजाब। तो गोवा राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है आय विधि, उत्पत्ति गणना विधि, ए और बी दोनों सही हैं या इनमें से कोई नहीं। तो भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में आय विधि और उत्पत्ति गणना विधि ये दोनों आपके प्रयोग में लाया जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? ऑप्शन है जनसंख्या से, साक्षरता से, प्रति व्यक्ति आय से या फिर राष्ट्रीय आय से। तो हिंदू वृद्धि दर राष्ट्रीय आय से संबंधित है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में राष्ट्रीय आय समंकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन है योजना आयोग, वित्त मंत्रालय, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, भारतीय रिजर्व बैंक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भारत में राष्ट्रीय आय समंकों का आकलन केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से आर्थिक विकास की बेहतर माप कौन सी है? ऑप्शन है प्रायोज्य आय, सकल घरेलू उत्पाद, प्रति व्यक्ति आय या फिर निवल राष्ट्रीय उत्पाद। तो निम्नलिखित में से आर्थिक विकास की बेहतर माप प्रति व्यक्ति आय हो जाएगी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। देश के लिए राष्ट्रीय आय का पहला अनुमान किसने तैयार किया था? ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी, राष्ट्रीय आय समिति, राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन, इनमें से कोई नहीं। तो देश के लिए राष्ट्रीय आय का पहला अनुमान दादा भाई नौरोजी ने तैयार किया था। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है, किससे भाग दिया जाता है? देश के क्षेत्रफल से या फिर देश की कुल जनसंख्या से या प्रयुक्त पूंजी के परिणाम से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को देश की कुल जनसंख्या से भाग दिया जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद को सर्वाधिक योगदान देता है? ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र या इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से तृतीयक क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद को सर्वाधिक योगदान देता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
मुद्रा स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है, यह परिभाषा किसने प्रस्तुत की? ऑप्शन है मार्शल, हैंसन, क्राउथर या क्रोमर। तो मुद्रा स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है, यह परिभाषा क्रोमर द्वारा दी गई। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ग्रेसम का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ग्रेसम का नियम मुद्रा के प्रचलन से संबंधित है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, किन देशों की मुद्रा प्रायः हार्ड करेंसी होती है? ऑप्शन है विकसित देशों की, विकासशील देशों की, अर्धविकसित देशों की या ये सभी। तो विकसित देशों की मुद्रा प्राय हार्ड करेंसी होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ऐसी विदेशी मुद्रा जिसमें शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति हो वह कहलाती है, तो वह गर्म मुद्रा कहलाती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? मूल्य का मापन, मूल्य का संचय, मूल्य का हस्तांतरण या फिर मूल्य का स्थिरीकरण। तो निम्नलिखित में से मूल्य का स्थिरीकरण मुद्रा का कार्य नहीं है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना कहलाता है। ऑप्शन है विमुद्रीकरण, अवमूल्यन, मुद्रा संकुचन या ये सभी। तो सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाने को विमुद्रीकरण कहते हैं। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाजार के नियम के प्रस्तुतकर्ता थे। ऑप्शन है जेबी से, माल्थस, रिकार्डो या इनमें से कोई नहीं। तो बाजार के नियम के प्रस्तुतकर्ता जेबी से थे। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया होती है मुद्रास्फीति, अति उत्पादन, मंदी या इनमें से कोई नहीं। तो लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया मुद्रास्फीति होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। मुद्रास्फीति के कारण सबसे अधिक हानि होती है देनदार की या फिर लेनदार की या फिर व्यापारी वर्ग की या फिर ये सभी। तो मुद्रास्फीति के कारण सबसे अधिक हानि लेनदार की होती है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मुद्रास्फीति से लाभान्वित होता है। तो मुद्रास्फीति से ऋणी लाभान्वित होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है? ऑप्शन है मुद्रा की पूर्ति पर नियंत्रण, वस्तुओं की राशनिंग, मांग पर नियंत्रण या ब्याज दर में कमी। तो निम्नलिखित में से ब्याज दर में कमी मुद्रास्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। गिल्ट एल्ट बाजार किससे संबंधित है?
ऑप्शन है सोना चांदी, करेंसी नोट, सरकारी प्रतिभूतियां या ऋण पत्र। तो गिल्ट एल्ड बाजार सोना चांदी से संबंधित है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? तो भारत में भारतीय रिजर्व बैंक को बैंकों का बैंक कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में करेंसी नोट जारी करता है शहरी सहकारी बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक, वित्त मंत्रालय या वित्त सचिव। तो भारत में करेंसी नोट भारतीय रिजर्व बैंक जारी करता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस बैंक में कोई व्यक्ति अपना खाता नहीं खोल सकता है? ऑप्शन है बैंक ऑफ इंडिया, शहरी सहकारी बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक या ये सभी। तो भारतीय रिजर्व बैंक में कोई व्यक्ति अपना खाता नहीं खोल सकता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा हर वर्ष होता है। ऑप्शन है अक्टूबर सितंबर, अप्रैल मार्च, जुलाई जून या इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष अप्रैल से मार्च होता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बैंक नोट प्रेस कहाँ स्थित है? ऑप्शन है नासिक, मुंबई, देवास या इनमें से कोई नहीं। तो बैंक नोट प्रेस देवास में स्थित है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, फेडरल रिजर्व बैंक किस देश का केंद्रीय बैंक है? ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस या फिर अन्य। तो फेडरल रिजर्व बैंक संयुक्त राज्य अमेरिका देश का केंद्रीय बैंक है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय यूनिट टेस्ट की स्थापना किस वर्ष की गई? ऑप्शन है उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी। तो भारतीय यूनिट टेस्ट की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा म्यूचुअल फंड संस्था है? तो भारत का सबसे बड़ा म्यूचुअल फंड संस्था यूटीआई है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में स्टॉक एक्सचेंजों का नियमन करने वाली बॉडी है। तो भारत में स्टॉक एक्सचेंजों का नियमन करने वाली बॉडी सेबी हो जाएगी। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.